बच्चों के लिए पाली पढ़ना भाग दो पहले भाग में आपने खुब सारा टिक टॉक बनाया नमो तस भगवतो अरहतो सम्मा सम बुद्धस का दूसरे भाग में से आगे बढ़ेंगे बुद्धं सरनंग गच्छामी अब यहां जब आप नेट खोलेंगे और यहां पूरा कहीं देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि अधिकतर जगे संस्कारित भासा में लिखा गया और गया गया है इसका पहले अंतर समझ ले पाली के अंदर जो प्रानी भासा है आज की हिंदी भी कह सकते हैं उसमें अंग बहुत इस्तमाल होता है अंग जैसे संग है गंग है जैसे हम बोलते हैं सिंग है मेरा नाम है सिंग है पाली का नाम है बाद में अंग आता है तो जिसमें बाद में अंग लग जाता है वो पाली में आता है अंग का मतलब होता है को इसमें अंग लग जया जैसे सिंग तो मतलब शेर को या अगर हम कहें बुद्धंग तो इसका मतलब बुद्ध को या धममंग धम को और इसका संस्काइट वर्जन किया गया बाद में इसको संस्काइट किया गया पूरिफैर्ट किया गया तो उन्होंने इसमें अम लगाया बाद में अम बुद्धम धंमम संगम जैसा कि मैं लिखके आपको ये बता रहा हूं कि ये जो है ये पाली में है बुद्धंग सर्णंग गच्छामी और ये दूसरा वाला जो है ये है संस्काइद भासा में बुद पाली में पढ़ना आया है तो यहां मैं आपको पाली में सिखा रहा हूं तो आप पाली में सीखेंगे पाली में शै नहीं होता। बुद्धंग शर्णंग गच्छामी यह शै की आवाज नहीं आएगी शै की आवाज आएगी बुद्धंग सर्णंग गच्छामी धम्मंग सर्णंग गच्छामी संगंग सर्णंग गच्छामी और जो संस्कायद भासा है उसमें ऐसे आता है मतलब दोनों का एक है मगर पाली में अलग तरह से बोला जाता है और संस्काइब भासा में अलग तरह से बोला जाता है तो हम यहाँ पाली में बात करेंगे आपने टिक टॉक जो बनाना है पाली में बनाना है आपने जो अपना वीडियो रिकॉर्ड करना है जो Facebook पे डालना है वो पाली में डालना है और लिखना है कि ये पाली का है कैसे गाएंगे पाली में? कैसे याद करेंगे? इसको तीन वार गाते हैं फिर इसको बोलेंगे दुतियंपी दुतियंपी का मतलब है दुतियंग अपी दुतियंग माने दुबारा और अपी माने भी यानि दुबारा भी और ततियंग भी का मतलब है ततियंग और अपी यानि कि तिवारा भी अपी माने भी होता है और ततियंग माने तिवारा को भी तो हम दुबारा तिवारा में भी यही गाएंगे और तिवारा में भी यही करेंगे तत्यम भी जो करेंगे तिवारा में भी यही करेंगे तो आपने संसकाइद भासा का और पाली का डिफ्रेंस का अच्छी तरह से नोट करना है कि संसकाइद भासा में बाद में हलंत आता है मैं आता है अम आता है जैसे शर नम और पाली के अंदर आता है सर नंग तो यह अंतर आपने देखना है और सुरू के अंदर शे नहीं है तो से सब्द है सर नंग तो अब आप इसको बार बार रिपीट करेंगे इसकी टिक टॉक पर वीडियो बनाएंगे यह आपका एक तरसे खेल और मनोलजन भी है जो छुटी में आपके काम आएगा और आप देद्रे पाली भी सीखेंगे और इसको गा कर अच्छी तरह से वीडियो बनाकर डालेंगे अपने परिवार में अपने लोगों में उनसे भी कहेंगे कि आप अपना वीडियो बनाकर इसको डालिए और वीडियो बनाना एक बहुत अच्छा जरिया है जिसको आप रिकॉर्ड करेंगे तो कैसे कहेंगे बुद्धं सरनंग अच्छामी धम्मं सरनंग अच्छामी संगं सरनंग अच्छामी दुतियं पीबुद्धं सरनंग अच्छामी दुतियं पीदं मं सरनंग अच्छामी दुतियं पीजंगं सरनंग अच्छामी ततियं पीबुद्धं सरनंग अच्छामी यह आप बनाकर टिक टॉक पे डालेंगे, फेस्टॉक पे डालेंगे, मेरे फेस्टॉक पे अटेश्ट कर देंगे, महां कमेंट में डालेंगे या मेरा यूटूब चैनल है, जिस पे आप यह देख रहे हैं, टीम 22 यूटूब चैनल है, आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, उसमें आपको सारे वीडियो मिलेंगे, आप उसके कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, और आजकल कमप्टिशन भी चल रहा है, जो SM News पर है, आप उसके डालेंगे, तो आपको 10,000, 5,000 और 2,000 का उसमें बहुत सारे इनाम है, आपको इनाम भी मिलेंगे, आप खेल खेल में ये भासा सीख जाएंगे, मैं आपको पाली में और भी आगे सिखाऊंगा, ये दूसरे नमबर की वीडियो है, धन्यवाद, आप सभी से ये निविदन है, कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, या बाकी वीडियो अच्छी लगी है, और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए, या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए, या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सोका है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संखन शरनं गच्चा में उतं शरनं गच्चा में संखन शरनं गच्चा में संखन शरनं गच्चा में बतं शरनं गच्चा में